Hello friends, welcome back to my channel AutoWhizz. और ये वीडियो काफ़ी स्पेशल है मेरे लिए क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लाया हूँ sonet के GTX+ variant का वॉक अराउंड। तो काफ़ी बढ़िया वीडियो होने वाला है। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे आगे आप देख सकते हैं इसका फ्रंट पोर्शन जो है काफ़ी बढ़िया देखने में लगता है। अब आपको मैं बता सकता हूँ कि फ्रंट से तो काफ़ी रियली काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने में लगती है। तो इसके फ्रंट में ये GTX model है, यानी कि GTX+ जो variant है वो है GT line trim. तो इसके अंदर फ्रंट में ग्रिल जो है वहाँ पे आप रेड एक्सेंट देख सकते हैं। सामने की तरफ जो GT line की बैजिंग है वो देख सकते हैं। नीचे जो लोअर बम्पर है वहाँ पे रेड एक्सेंट का यूज़ देख सकते हैं, वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ओवरऑल फ्रंट लुक जो है वो तो काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में। अब देखिए दोस्तों, जो वीडियो है थोड़ा सा प्रॉपर नहीं बन पाया है, उसके पीछे का रीज़न मैं आपको बता दूं। पहली चीज़ तो काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई थी, आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा कीचड़ भरा है सब जगह। इसके अलावा जो Dealership Yards है ये वहाँ से मैंने सीधे फुटेज ली है। तो आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी कंजेस्टेड स्पेस था, तो इस वजह से थोड़ा प्रॉपर वीडियो नहीं बन पाया है। तो लेकिन मैंने पूरे अपने एफर्ट्स किए हैं कि आपको एक तरीके से वॉक अराउंड पूरा दे दूँ कि GTX+ variant किस तरीके का लग रहा है। यहाँ पे आप इसका जो साइड प्रोफाइल है वो देख पा रहे होंगे। तो इस अगर साइड प्रोफाइल की बात करी जाए, यहाँ पे भी रेड का यूज़ आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जा रहा है। जो इसमें साइड क्लैडिंग है वहाँ पे देखने को मिल रहा है रेड का यूज़। इसके अलावा जो किया की बैजिंग इसके अलॉय व्हील के ऊपर दे रखी है वो रेड से कवर्ड है, वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ब्रेक कैलिपर्स जो हैं अगर आप ध्यान से देखेंगे तो नोटिस कर पाएंगे वो भी रेड कलर के हैं। इसके अलावा सबसे मेन चीज़ जो इसके अलॉय व्हील्स हैं वो काफ़ी अच्छे देखने में लगते हैं। अब मैं ये एक्चुअली मैं आपसे कह सकता हूँ क्योंकि मैंने ये जो है देखे हैं तो मुझे काफ़ी पसंद आए हैं। इसके आपके क्या ओपिनियन है इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साइड प्रोफाइल में आप इसमें देख सकते हैं कि क्रोम के आपको डोर हैंडल्स देखने को मिल जा रहे हैं। इसके अलावा जो ओ आर वी एम्स हैं इंटीग्रेटेड टर्न इंडिकेटर्स के साथ आते हैं, तो ये भी चीज़ आप साइड में देख सकते हैं। इसके अलावा जो बॉडी क्लैडिंग है तो वो ऑल अराउंड Kia Sonet आपको देखने को मिल जा रही है। तो देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक थोड़ी सी इमेज दिखाई दिए दे रहा हूँ कि कितने ज़्यादा मुश्किल हुई मुझे ये Walkaround Video बनाने के लिए। तो काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं दोस्तों। अगर आपको ये एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बात करी जाए अब अगर इसके बैक पोर्शन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके का आपको काफ़ी बढ़िया सा बैक मिल जा रहा है देखने को। इसमें जो नीचे आप सिल्वर का यूज़ देख रहे हैं वो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, और जो फॉक्स स्किड प्लेट है ग्लॉस ब्लैक कलर की वो भी काफ़ी ज़्यादा शानदार लगती है। इसके अलावा जो एकदम मिडिल पोर्शन है इसकी हेडलाइट टेल लाइट्स का, वहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बैक कैमरा देखने को मिल जा रहा है। तो ये कुछ इस तरीके से आपको इसका बैक पोर्शन मिल जाएगा। इसके अलावा एक चीज़ जो मुझे काफ़ी अच्छी लगी एक्चुअल में देखने में, जो इग्निस के टाइप का जैसे आपको साइड में डिज़ाइन दे रखा है बैक के साइड में, वो काफ़ी अच्छा देखने में लगता है।
अब देखिए अगर इसके इंटीरियर्स की बात करी जाए तो इंटीरियर काफ़ी शानदार देखने को मिल जाते हैं। जितना मैंने नोटिस किया तो काफ़ी बढ़िया इंटीरियर्स और प्रीमियम इंटीरियर्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा इसके फ्रंट वाली जो दोनों सीट्स हैं वो वेंटिलेटेड मिल जा रही हैं। Touch screen infotainment system, wireless charger, काफ़ी बढ़िया से रेक्टेंगल टाइप के आपको एसी वेंट्स देखने को मिल जा रहे हैं। इसके अलावा फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल रहा है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स हैं। तो ये सारी चीज़ें तो आपको इसके अंदर मिल जा रही हैं जो कि काफ़ी बढ़िया हैं। देखिए अब आपको बताना चाहूँगा इसके रियर पोर्शन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। तो मैंने जितना नोटिस किया उस हिसाब से मुझे रियली लग रहा था कि इसमें जो जगह की थोड़ी सी कमी है पीछे की तरफ। इसके अलावा जो लेग रूम है वो भी थोड़ा सा कम लग रहा था देखने में। देखिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज़ ज़रूर बता दूं कि ये तो एक थोड़ा सा टेम्परेरी टाइप का Walkaround Video हो गया था जो कि शिपयार्ड से मैंने सीधे लिया था। इसके अलावा आपको बता दूं कि एक प्रॉपर जो Walkaround Video है इन डिटेल वाला वो भी होपफुली मैं तीन चार दिन के अंदर अंदर पोस्ट कर दूंगा। तो उसके लिए आप अगर चाहते हैं वीडियो देखना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए फाइनली थोड़ा सा मैंने जो इसका बूट स्पेस है वहाँ का भी थोड़ा सा फुटेज ले लिया था। तो आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा इसका बूट स्पेस सेगमेंट में सबसे बेस्ट है 392 लीटर्स का। अब जिस तरीके से ये सेगमेंट में आपको बेस्ट मिलता है तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ इसी की वजह से आपको जो इसकी सेकेंड रो वाली सीट है वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों खैर चलिए ये तो बात हुई sonet के GTX+ variant के बारे में। एक छोटा सा walk around, temporary walk around type का वीडियो था। आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा मैंने काफ़ी एफर्ट्स किए हैं दोस्तों ये वीडियो को बनाने में। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and drive safe.